नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज मैं आप लोगों के लिए 13 जनवरी के फर्स्ट और nd shift में आए हुए जीके और जीएस के लगभग 50 प्रश्न लेकर आया हूँ। ये सभी प्रश्न रियल और ऑथेंटिक हैं, आप लोग इन प्रश्नों को देख लीजिए। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से, ठीक है। तो आज का जो पहला प्रश्न आया हुआ था 2011 की जनगणना में, पहले मैं आप लोग को nd shift का कराऊंगा, उसके बाद फर्स्ट शिफ्ट का कराऊंगा, ठीक है। तो nd shift का जो पहला प्रश्न आया था, 2011 की जनगण-, जनगणना में महिला का प्रतिशत शिक्षा दर कितना था? तो उसका सही जवाब हो जाएगा पैंसठ दशमलव चार छः प्रतिशत, ठीक है। पुरुषों का आपसे पूछता है तो पुरुषों का था चौहत्तर दशमलव चार छः प्रतिशत था, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, हिंद स्वराज बुक किसने लिखी है? तो जो हिंद स्वराज बुक है वो महात्मा गांधी ने लिखी है 1909 ईस्वी में, ठीक है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, कांस्य की नटराज की मूर्ति कहाँ मिली थी? तो ये थी मोहनजोदड़ो में मिली थी, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, जायद अवार्ड नरेंद्र मोदी जी को किस देश ने दिया था? तो यूएई ने दिया था। कौन से? यूएई ने, यूनाइटेड अरब अमीरात ने, ठीक है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, ए एस सी आई आई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो उसका फुल फॉर्म होता है ए एस सी आई आई का American standard code for information and interchange, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, पूर्ण स्वराज की मांग किस कांग्रेस अधिवेशन में की गई है? तो जो पूर्ण स्वराज की मांग थी कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू जी थे, ठीक है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, लेंस की एसआई यूनिट पूछा था। तो लेंस की एसआई यूनिट आप लोग को पता ही होगा, डायोप्टर होती है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे जो पूछा था, भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, जलियांवाला बाग कहाँ पर है? तो ये सबको पता होगा कि जो बल-, जलियांवाला बाग है ये अमृतसर पंजाब में है और जो घटना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, कंप्यूटर किस लैंग्वेज में प्रोसेसिंग करता है? तो कंप्यूटर जो होता है बाइनरी लैंग्वेज में प्रोसेसिंग करता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, फीफा वर्ल्ड कप 2018 किस देश ने जीता था? तो फ्रांस ने जीता था, ठीक है। आपसे ये भी पूछ सकता है अगला फीफा वर्ल्ड कहाँ होगा? तो कतर में होगा, ठीक है, 2022 में, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है?
तो पर्यावरण की रक्षा से संबंधित था चिपको आंदोलन, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था यूएनईपी या फिर यूएनडीपी का फुल फॉर्म पूछा था। तो जो यूएनईपी है इसका जो फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसका फुल फॉर्म होता है। और जो यूएनडीपी है इसका जो फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है। जो यूएनईपी है इसका जो हेडक्वार्टर है केन्या के नैरोबी में है, और जो यूएनडीपी है इसका जो हेडक्वार्टर है अमेरिका के न्यूयॉर्क में है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था 2019 में कुश्ती चैंपियनशिप में किसने गोल्ड मेडल जीता भारत के लिए? तो एमसी मैरी कॉम ने 2019 में कुश्ती कुश्ती में गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, कौन सी एयरक्राफ्ट कंपनी क्राइसिस के कारण बंद हो गई थी 2018 में कि 2019 में, ठीक है। तो जो स्पाइस जेट है ये बंद हो गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा था। तो मैं आपको बता देता हूँ कि प्रारूप समिति के जो सदस्य थे वो भीमराव अंबेडकर जी थे, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, देखिए यूएसएसआर से बार बार क्वेश्चन पूछा जा रहे हैं, तो जो यूएसएसआर है उससे पूछा है कौन सा देश यू सोवियत संघ से पहले अलग हुआ है। तो कल भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था। तो सबसे पहला देश जो यूएसएसआर से अलग हुआ है, जिसे हम लोग सोवियत संघ भी कहते हैं, तो ये है रूस, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, किस चुनाव में महिलाओं को आरक्षण दिए गए हैं? तो आपको पता है लोकसभा राज्यसभा में तो आरक्षण नहीं है, लेकिन जो पंचायत के चुनाव होते हैं इसमें जो है महिलाओं को आरक्षण मिले हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो आपसे पूछा है, कोशिका की सबसे ज़्यादा सॉरी कोशिका की सबसे ज़्यादा ऊर्जा कहाँ से होती मिलती है? तो जो एटीपी होती है वहाँ से ऊर्जा मिलती है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, हुमायूं नामा किसने लिखा है? तो हुमायूं नामा जो है गुलबदन बेगम ने लिखा है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, J N N U R M का फुल फॉर्म क्या होता है? तो Jawaharlal Nehru national urban renewal mission होता है J N N U R M का फुल फॉर्म, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, कौन सा बीज के बाहरी पार्ट के में आवरण नहीं होते हैं? तो इसमें जो ऑप्शन रहा वो आप लोग उसको देख लीजिएगा, ठीक है। चलते हैं फर्स्ट शिफ्ट में कौन से प्रश्न आए थे वो देख लेते हैं। आप लोग मैथ का भी देख लीजिए किससे रिलेटेड कौन कौन से पूछे गए थे, ट्रिग्नो के थे, जियोमेट्री के थे, ये सब आप लोग देख लीजिए, ठीक है। अब जो फर्स्ट शिफ्ट में जीके और जीएस के प्रश्न थे उसको हम लोग देख लेते हैं कौन कौन से आए हुए थे, ठीक है। तो फर्स्ट शिफ्ट में आपसे पूछा था यूएनओ का स्थापना कब हुआ था? तो सबसे पहले आपको यूएनओ का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। इसका फुल फॉर्म पूछा, मतलब आपसे पूछा था स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है।
अगला प्रश्न आपसे पूछा था, भूपेन हजारिका कहाँ के निवासी थे? तो देखिए इन्हें 2019 में वो भारत रत्न में मिला था, तो ये असम के हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जो डब्ल्यू एच ओ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर जो है स्विट्जरलैंड जिनेवा में है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो जो ये क्वेश्चन देखिए, जितने भी कांग्रेस अधिवेशन है उससे रिलेटेड हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन कम से कम आ ही रहा है, तो आप लोग इसको ज़रूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें पूछा था उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो नेहरू जी ने की थी, और ये कहाँ पे हुआ था? लाहौर में हुआ था, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, एन एच टू का निर्माण किसने कराया था? इस टाइप से क्वेश्चन पूछा था। तो एन एच टू जो है उसे हम लोग ग्रैंड ट्रंक रोड भी कहते हैं, और इसका निर्माण जो है शेर शाह सूरी ने कराया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, 2018 में इंदिरा गांधी स्टेडियम में कौन सा जेट उतरा था? तो इसका आंसर आप लोगों को बताइएगा, इसको मुझे नहीं पता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, आईसीसी की प्रथम महिला रेफरी कौन है जिन्होंने मैच में अंपायरिंग की है? तो जीएस लक्ष्मी है आईसीसी की पहला, पहली महिला रेफरी, ठीक है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, इनमें से कौन सा संसद का भाग नहीं है? तो आपको पता है जो लोकसभा है, राज्यसभा है और राष्ट्रपति, ये तीनों संसद के भाग होते हैं, लेकिन जो विधानसभा होती है ये राज्य के भाग होते हैं, ना कि संसद के, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन बार बार पूछ रहा है। तो 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, क्रिकेट वनडे मैच के वर्ल्ड कप फाइनल में इंडिया कितनी बार पहुंचा है? आपसे पूछा है वनडे क्रिकेट मैच में वर्ल्ड कप के फाइनल में इंडिया कितनी बार पहुंचा है? तो इंडिया 3 बार पहुंचा है। एक बार जब इसने 2 बार तो मेडल मतलब वर्ल्ड कप जीते ही हैं, एक उन्नीस सौ तिरासी में जीती थी इंडिया ने, और जो 2011 में भी जीता है, एक था 2003 में जब ये फाइनल पहुंचा था लेकिन ऑस्ट्रेलिया से हार गया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, बुलंद दरवाज़ा किसने बनवाया है? तो बुलंद दरवाज़ा जो है अकबर ने बनवाया था, ठीक है, गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, स्टैचू ऑफ यूनिटी वो कहाँ पर है? तो इसको सबको पता होगा कि जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की सबसे ऊंची मूर्ति है इसे हम लोग स्टैचू ऑफ यूनिटी कहते हैं, और ये गुजरात में है, ठीक है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? थियोफ्रास्ट जो है, थियोफ्रास्ट ये है वनस्पति विज्ञान के जनक, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था सिंपल सा, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था सापेक्षता का सिद्धांत, ई बराबर एम सी स्क्वायर, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, सी प्लस प्लस किस प्रकार की भाषा है? तो जो सी प्लस प्लस होती है ये हाई लेवल लैंग्वेज है और इसका निर्माण 1970 में हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बेंगलुरु में है इसरो का हेडक्वार्टर। इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian research, Indian space research organisation, ठीक है। और इसका जो इसका जो स्थापना हुई थी 1969 में हुई थी, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का मुख्यालय कहाँ है? तो ये त्रिवेंद्रपुरम में है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे जो पूछा था, U I D A I का फुल फॉर्म क्या होता है? तो unique identification authority of India, जो हमारे आधार कार्ड होते हैं यही जनरेट करते हैं। कौन? U I D A I, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, महलों का शहर किसे कहा जाता है? तो कोलकाता को महलों का शहर कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, जीरो माइल स्टोन कहाँ पर स्थित है? तो जीरो माइल स्टोन जो है वो नागपुर में स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, गंगा ग्राम योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो जो गंगा ग्राम योजना कार्यक्रम है ये ministry of drinking water and sanitisation मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो स्वराज पार्टी की जो स्थापना है 1923 में इलाहाबाद में हुई थी और इसकी जो स्थापना करता है वो चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, किस वर्ष में वोटिंग की जो एज है 21 से 18 कर दी गई थी? तो 1969 सॉरी 1989 में ये जो है एज 21 से 18 कर दी गई थी। और कौन से संविधान संविधान संशोधन में? 61 अर्थात इकसठवां संविधान संशोधन में ये जो है 21 से 18 कर दी गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, प्रथम पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा था, आप लोग बताइए जो दे के आए हैं वो लोग बताएंगे कौन सा क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आपसे जो अगला प्रश्न पूछा था, आज़ाद भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे, ठीक है। और आपसे अगला प्रश्न जो पूछा था, किस प्रणाली में सौर ऊर्जा का उपयोग होता है? तो जो प्रकाश संश्लेषण होता है, जिसमें पत्तियां अपने खाने बनाती हैं, भोजन बनाती हैं, उसमें होता है सौर ऊर्जा का उपयोग, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, विषय में इसमें से कौन सा आपको चुनना है? तो उसमें नदियों के नाम दिए थे, गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र और गोदावरी दिया था। उसमें आपसे पूछा था कौन सा इसमें विषम है? तो जो गोदावरी नदी है ये विषम है, क्योंकि जो गंगा नदी है और सिंधु नदी है और जो ब्रह्मपुत्र है ये उत्तर भारत से निकलती है, जबकि गोदावरी जो है दक्षिण भारत की नदी है, ठीक है। अगला और अंतिम प्रश्न जो है पूछा था आपसे, निम्न में से कौन सा क्वेरी लैंग्वेज है? तो उसमें ऑप्शन चार दिए गए थे, जिसमें जो था एस क्यू एल, जो एस क्यू एल होता है ये है क्वेरी लैंग्वेज। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? स्टैंडर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ठीक है। तो देखिए वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें तथा आप लोग को इसके पीडीएफ के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, आप लोग वहाँ से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ मैं आप लोग पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँगा। धन्यवाद।